कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों पहली बार इस चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपको भी आपके कोई स्टॉक के ऊपर कोई भी क्वेरी पूछना है या कोई भी डाउट है आपको, तो यहाँ पर एवरी वेडनेसडे को एंड सैटरडे या तो संडे को वीक में दो बार हम लाइव सेशन करते हैं। आप यहाँ पर आइए, अपने क्वेश्चन पूछिए, मैं ज़रूर से आप लोगों को गाइड करूँगा। अभी आप लोगों को WhatsApp Group और Telegram में भी जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे।
सो TATA MOTORS DVR का चार्ट का स्ट्रक्चर अच्छा नहीं है और भी लोअर लेवल यहाँ से हमें देखने को मिल सकते हैं। वीकली चार्ट में जिस तरह के स्ट्रक्चर बने हुए हैं, यहाँ से ये स्टॉक 100% लोअर लेवल ही दिखाएगा। ठीक है, my expectation कि आपको आने वाले दिनों में टू हंड्रेड रुपीज़ का लेवल, 190 के आसपास का लेवल 100% देखने को मिल सकता है। अभी टू हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ ये स्टॉक चल रहा है। सो मेरे हिसाब से किसी को भी काम करना हो TATA MOTORS DVR के अंदर तो टू ज़ीरो सिक्स रुपीज़ से लेके टू ज़ीरो सिक्स रुपीज़ से लेके one hundred and ninety five rupees के बीच में किसी को भी काम करना हो तो आप ज़रूर से काम कर सकते हो। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा, वो है वन हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ का। वन हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ का आप क्लोजिंग बेसिस के ऊपर एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर लो और लोअर लेवल हमें इस स्टॉक के अंदर ज़रूर से दिखाई देंगे। एक साथ फिर से टाटा मोटर्स का चार्ट भी देख लेते हैं। सो टाटा मोटर्स का चार्ट भी यहाँ पर जिस तरह से देखने को मिल रहा है, एक लोअर लेवल यहाँ पर four fifty, four hundred and fifty five के नीचे जैसे ही स्टॉक ने सस्टेन करना चालू कर दिया तो ये स्टॉक के अंदर थोड़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है और four hundred twenty, four hundred twenty, four hundred तक ये स्टॉक्स आसानी से लुढ़कता हुआ हमें दिखाई दे सकता है।
तो थोड़ा संभल के काम कीजिएगा टाटा मोटर्स के अंदर, ठीक है। सो लोअर लेवल का आप लोग वेट कीजिए और उसके बाद ही काम कीजिएगा।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।